नमस्कार प्रदेश की एहम खबरें लेकर हाजिर है सुजस आवाज राजस्थान प्रदेश की हाइलाइट्स अरिंदम और सालिहा के साथ आज बात करेंगे कि क्यों कहा मुख्यमंद्री ने ऐसा नवाचारों से राजस्थान में शिक्षा का स्वरूप और परिद्रश्य बदला है युवाओं को उच्च शिक्षा के लिए अब बाहर जाने की जरूरत नहीं है ये कहना है मुख्यमंद्री अशोग गहलोत कावे आज बीकानेर के डूंगर कॉलेज में छात्रसंग काराले के उद्गाटन अफसर पर बोल रहे थे मुख्यमंद्री ने कहा कि शिक्षा सशक्त माध्यम है और इससे युवाब भविश्य के लिए सही रास्ता चुन सकते हैं मुख्यमंद्री ने कहा कि सरकार बहतर शिक्षा के लिए हर संभव प्रयास कर रही है और युवाओं के लिए एक से बढ़कर एक स्कीम्स लेकर आई है एक ये बाद है किसके मिलेज़ा आ रही है वह आपिड्याइन के अंदर है हर तरीके से आज हमने चार साल के अंदर तीन तो तीन ने कहरेश खोलती है उट पे एक सो तीन कहलेश गर्श के खोलती है ये कोष्णा करकी है या पांचो लड़के पड़ेगी गाओं में ये कश्मा में कहीं पे भी महां कोष्ण बना दिया जाएगा चात्रवर्त की बात हो अनुप्रति यूजना जो अफोर नहीं कर सकते हैं उनको 30,000 बच्चों को अम लोग पहले 15,000 ते अप 30,000 कर दिये फ्री कोष्ण गवान के बात हैं जो बच्चे अफोर नहीं कर सकते हैं और परतिवर्त हैं उनको विदेश टे कवेड़ने का उनके फैतला किया तो सो बच्चे थे संजा भरते गई इसाफा पांसो बच्चे उनको 30 साल बेढ़ने का पैतला किया है आने ये के खाच जाए अ हाने वाले कल के म clock की मबश्चे भने में संजा देन के रूपने वह आ गी आए और प्रदेश की भी देश से शिवाब करें को पर मुख्य हमंत्री ने कॉलेज में 3 न crss्रूर्म के निर्मान की भी खोशना की ये 3 ने πॉलना करता हूँ शिक्षा मंत्री डॉक्टर बेडी कल्ला ने इस मौके पर 15 करोड की लागत से कॉलेज में ऑडिटोरियम बनाने का भी एलान किया उर्जमंत्री भवर सिंग भाटी ने इस अफसर पर कहा कि प्रदेश में बालिका शिक्षा के ख्षेत्र में तेजी से बदलाव हुआ है स्वामि के शोनंत्री विशविद्याल है और जो मरा गुरुजंबेसवर्ण भगवान के नाम से, आपने्सापलन विशुविद्याले का विशुविद्याले क सभाद नाम अभी बजट्ट में गोशपना की है यह विशुविद्याले भी आपकी देन है और जो इंजिनिरिंग का उनिवसिटी है विकानेर टेक्निकल उनिवसिटी ये भी आपके कारिगाल में 2013 में खोले गए विकानेर के डुंगर कोलेज सहीद इन दो कोलेज होते थे विकानेर में आपने 18 गोवर्मेंट के कोलेज पिसले चार सालों में विकानेर इसके बाद मुख्यमंत्री ने एक बैठक में हिस्सा लिया और फिर जोदपूर पहुंचे मुख्यमंत्री ने कहा है कि राजस्थान में स्वास्थे का अधिकार अधिनियम आम लोगों के हित में है उन्होंने चिकित्सा को मानव सेवा का सर्वोत्तम पेशा बताते हुए डॉक्टरों से कार्य बहिशकार समाप्त कर जन सेवा की भावना से काम पर लोटने की अपील की है यह दोक्टरों के रिष्टाइग करना जाओंगा कि सवागाप्रा सेव करना जाती है इस ट्रीक पब्लिक को तखली होती है डॉक्टर को दो इस्वर मानते हैं और यह जो बनाए यह पब्लिक इंटरेस्ट में है जाता है कि राइट को हैल्थ का अधिकार मिल जाए इनका इनको गलत सभी द्रैमीज का बनकर है नोक्तर के लिए टुर कोई लॉट्रित में हम पता ही जोगार के लगारे खुला है अगर उत्र वट जॡूर कर में हम लोगे नोकोट्नृ तो उस्वर आंज刑 कि स्वास्ति सामाजिक नयाय और सुरक्षा तथा आवास श्रेणियों में राजस्तान देश में शिखर पर है स्कॉच स्टेट ऑफ गवरनेंस रिपोर्ट के मुताबिक ये जानकारी सामने आई है दिभिन एक्षेत्रों में राजस्तान ने शांदार प्रदर्शन करते हुए तीसरी रैंक हासिल की है रिपोर्ट के अनुसार राजी की 78 परियोजनाओं को स्कॉच ओर्डर ऑफ मेरिट के लिए पात्र माना गया है राजस्तान देश भर में दूद उतपादन में अवल है पशुपालन मंत्राले के रिपोर्ट में ये जानकारी दी गई है कि 2021-22 में देश का 15 फीसदी दूद उतपादन कर राजस्तान प्रथम रहा है खनन माफियाओं पर नकेल कसने के लिए प्रदेश में कड़ी कारवाई की जा रही है मुक्यमंत्री ने सोशल मीडिया पर भरतपुर पुलिस की खनन माफिया के खिलाफ की गई कारवाई की सराहना की है हाल ही पुलिस ने 30 टीमें बनाकर कई स्थानों पर एक साथ चापे मारी की और 84 वाहन जब्त किये अवैद खनन की चेकिंग के दौरान 3,28,000 से ज्यादा का जुर्माना भी वसूला गया उधर अपरादों के खिलाफ जीरो टॉलरंस नीती अपनाते हुए पुलिस प्रदेश भर में बदमाशों की धर पकड़ कर रही है धौलपुर में पिछले दो दिन में 521 अपरादियों को गरिफतार किया गया इसके लिए 800 पुलिस कर्मियों ने 100 टीमों के जरीए ये कारवाई की राजस्तान हाउसिंग बोर्ड प्रदेश में हमारा प्रयास सबको आवास थीम मजबूत करते हुए कई योजनाएं लाँच कर चुका है 17 शहरों में 45,000 से ज्यादा फ्लैट्स और विलाज के लिए 31 मार्च तक आवेदन किया जा सकता है हाउसिंग बोर्ड कमिशनर ने बताया कि इसमें एक व्यावसाईक योजना भी शामिल है अब सुनिए जिलू का राउंड अप चितोडगर में आज दुग्द दिवस समारू मनाया गया प्रताबगर दुग्द उतपादक सहकारी संग के इस करिक्रम में सहकारिता मंत्री उदैलाल आजना ने भी शिरकत की उन्होंने कहा कि दूद उतपादकों के सामुहिक प्रयास से इस क्षेत्र में क्रांती आई है जहां पहले चितोडगर सरस डेरी में 90,000 लीटर दूद का उतपादन होता था वहां अब 2,10,000 लीटर दूद डेरी में आ रहा है अब डेरी में 5 करोड रुपे की लागत से वियर हाउस और 75 करोड से पाउडर प्लांट भी लगाया जाएगा दौसा के सिकंदरा में आज सिलिकोसिस जागरूपता शिविर लगाया गया इसमें स्टोन व्यापारियों और श्रमिकों ने हिस्सा लिया शिविर में महिला बाल विकास मंतरी ममता भूपेश ने कहा कि सरकार सिलिकोसिस बीमारी के प्रती जागरूपता फैलाने की कोशिश कर रही है जैपुर में खादे पोशन स्वच्छता सुरक्षा और जेंडर पर कारशाला हुई इंदरा गांधी पंचायती राज संस्थान में कालिस की शुरुवात हुई इसमें शिश्यों के आदर्श पोशन के बारे में महिलां को पताया गया प्रदेश में जल जीवन मिशन के तहट इस महीने लगातार रिकॉर्ड कनेक्शन्स जारी किये जा रहे हैं अजमेर में अब बूस्टर लगाने वालों पर कड़ी कारवाई की जाएगी इसके लिए जलगाय विभाग की टीमें शहर भर में निरीक्षर करेंगी प्रदेश में निर्यात की संभावनाओं को बढ़ावा देने के लिए महत्वकांग्शी मिशन चलाया जा रहा है मिशन निर्यात तक बनू इसके तहट भीलवड़ा में कल प्रशिक्षन शिवर लगाया जाएगा इसमें उत्पादकों को नए बाजार तलाशने पैकेजिंग और उत्पाद भेजने के तरीकों के बारे में भी बताया जाएगा मुख्यमंत्री युवा कोशल योजना में आवेदन की अंतिम तारीख 30 मार्च है इसके तहट रोजगार परक, कोशल प्रशिक्षन और डक्षता कारिक्रम चलाए जाते हैं इसमें सरकारी कॉलेजों में पढ़ने वाले विद्यार्थी ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं नमस्कार